Hello friends, welcome back to our youtube channel. नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं। गाइस, आज हम लोग नई सीरीज़ स्टार्ट करने वाले हैं जिसमें हम लोग डिफरेंट काइंड के, डिफरेंट तरह के प्रोग्राम्स को समझेंगे और ये समझेंगे कि किसी भी प्रोग्राम्स को हम कितनी आसानी से लिख सकते हैं गाइस, जिसकी शुरुआत हम star pattern program से शुरू करने जा रहे हैं। और स्टार पैटर्न से शुरुआत करने का रीज़न है कि बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रहे थे कि स्टार पैटर्न का प्रोग्राम कैसे लिखते हैं, करके दिखाइए। That's why we are going to start with star pattern and one by one I will pick complex programs also. So guys, uh, अगर आप लोग हमारे youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो please subscribe and press the bell icon so that you can get the latest update automatically. So let's start. Today we are going to discuss about this program. आज हम लोग इस प्रोग्राम के बारे में बात करेंगे जिसमें स्टार को प्रिंट करना होता है। गाइस, अगर हम आपको दे दें और कह दें कि आप स्टार को प्रिंट कर दीजिए, तो ये देख के कि ये किस तरीके से स्टार बना हुआ है हमको नहीं डरना है, हमको समझना है कि कितनी आसानी से हमको आ, इस प्रोग्राम को लिखना है, कि क्या टेक्निक्स यूज़ कर सकते हैं गाइस। ठीक है, तो स्टार पैटर्न में क्या है, यहाँ पे रो है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ रो होते हैं गाइस। आठ रो में फर्स्ट रो में फर्स्ट स्टार, सेकंड रो में दो स्टार, थर्ड रो में थ्री स्टार, फोर्थ रो में फोर स्टार, एट्थ रो में एट स्टार। तो जिस जि, जिस रो पे हम लोग हैं उतने स्टार उस रो में हमको प्रिंट करने हैं। ठीक है, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जिस रो में हम लोग हैं उस रो में उतने स्टार प्रिंट करने हैं। ठीक है, ये तो रो का हो गया। कितने रो बनाने हैं गाइस, आठ रो बनाने हैं। ठीक है, इसको अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो ये आठ रो है, तो आठ रो बनाने हैं। पहले में एक स्टार, फिर हमारा दो स्टार, फिर हमारा तीन स्टार। ठीक है, तो पहले रो में एक स्टार, दूसरे रो में दो स्टार और आठवें रो में आठ स्टार। तो जिस रो में हम हैं उतने स्टार हमको प्रिंट करना है। तो बेसिकली दो लूप हमको लिखना पड़ेगा सिंपल। अगर आप विजुअल स्टूडियो आपके सिस्टम में नहीं है तो आप विजुअल स्टूडियो इंस्टॉल कर सकते हैं। सिंपली जाके फाइल न्यू करके प्रोजेक्ट को ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे आप कंसोल प्रोग्राम सेलेक्ट कर सकते हैं, console app dot net framework use कर सकते हैं। नेक्स्ट करेंगे, प्रोजेक्ट आपका सेव, प्रोजेक्ट आपका क्रिएट हो जाएगा। Then you can write main के अंदर ऑटोमेटिक बन के आएगा, मेन के अंदर हम लोग प्रोग्राम लिख सकते हैं। तो गाइज हमको पता है कि इसमें जो है आठ रो हैं, तो पहला लूप जो लिखेंगे आठ बार उस लूप को एग्जीक्यूट करेंगे। अभी इसको आप भूल जाइए, इसको कमेंट कर देते हैं टेम्पोररी बेसिस पे। एक लूप हमने चलाया जो कि आठ बार चलेगा, ईच रो के लिए वो लूप चलेगा। ठीक है, उसके बाद हम लोग आते हैं कि कैसे प्रिंट करना है। ठीक है, तो दूसरा लूप जो काम करेगा वो प्रिंट करने का काम करेगा। कैसे करेगा तो दिखाते हैं आपको।
दूसरा लूप जो हमने लिया, एक वेरिएबल ले लिया और एक से स्टार्ट होगा और कितने तक चलेगा, जिस रो में हम हैं उतने तक चलेगा। आई रो वन आठ तक चलेगा और पहले रो में आ जाएंगे तो ये लूप चलेगा, दूसरे रो में आ जाएंगे तब भी ये लूप चलेगा। तो जिस रो में आएंगे, जैसे पहले रो में हम आ गए फिर ये लूप चला और क्या करेगा, एक से स्टार्ट करेगा और कितने तक चलेगा, जितने हमारी आई रो की वैल्यू है, ठीक है। और आई इक्वल प्लस प्लस, और इसमें क्या करेगा, ये कंसोल डॉट राइट स्टार को प्रिंट करेगा। इसको जस्ट अ मिनट, ठीक है, ठीक है। अब आपको ब्रेक पॉइंट लगा के दिखाते हैं हो क्या रहा है, ठीक है। रन करते हैं। अभी क्या है, आई रो की वैल्यू वन है, ठीक है। एफ टेन करते हैं, कितने तक चलेगा इक्वल वन तक। एफ टेन करते हैं, स्टार प्रिंट कर दिया, फिर गया ये बाहर चला जाएगा बिकॉज आई रो की वैल्यू वन है, वन ऑलरेडी एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब ये इस लूप पे जाएगा, फिर गया, एक रो बन चुका ऑलरेडी, एक स्टार प्रिंट किया, दूसरे पे गए, आई रो की वैल्यू टू हो चुकी है, ठीक है। अब दूसरा वाला जो लूप है आई कॉल दिस वन की बात कर रहे हैं, ये दो बार चलेगा बिकॉज आई रो की वैल्यू टू है। अब देखिए एफ टेन क्या है, आई कॉल की वैल्यू वन है, स्टार प्रिंट किया, फिर आया, दो बार चलना चाहिए। अब क्या होगा, दो स्टार प्रिंट किया, एफ फाइव कर देते हैं गाइस, इसको बंद करते हैं, एफ फाइव करते हैं गाइस। ये प्रोग्राम है, आप देख लीजिए कितनी आसानी से हमने उस प्रोग्राम को लिख दिया। हमने क्या किया, दो लूप हमको यहाँ चाहिए, दो लूप, एक लूप जो है रो वाइज चलेगा और एक लूप जो है उस रो में स्टार को प्रिंट करेगा। जो पहला लूप है ये आठ रो के लिए है और पहले रो में जा रहे, इस लूप के थ्रू हम रो में जा रहे हैं, तो पहले रो में गए और ये डिसाइड कर रहे हैं कि पहला रो है तो उसके अकॉर्डिंग स्टार इसमें प्रिंट करेगा। मतलब पहले रो में है तो आई रो की वैल्यू वन है तो ठीक है एक स्टार, दूसरे रो में है तो आई रो की वैल्यू टू है तो यहाँ टू स्टार। तो इस आई रो की वैल्यू जैसे जैसे चेंज होगी ये लूप इस आई रो पर डिपेंड करता है और उतने स्टार प्रिंट कर देगा गाइस। बहुत सिंपल सोचना है, किसी भी टेक्निक को, किसी भी प्रोग्राम को सोचना है कि किस तरीके से करना है। अगर एक बार आप माइंड में सेट कर लोगे तो उसको प्रोग्राम में कन्वर्ट करना ईजी है। हमने क्या किया, हमने यहाँ समझा कि करना क्या है। भाई आठ रो है और ये देखना है कि पहले रो में जो जो की पॉइंट समझना है, पहले रो में पहला स्टार, दूसरे रो में दो स्टार, तीसरे रो में तीन स्टार, चौथे रो में चार स्टार, ये टेक्निक। तो ये टेक्निक हम समझ गए तो हमको समझ में आ गया कि क्या करना है कि एक लूप रो के लिए चलाना है, दूसरा लूप जो हमको स्टार प्रिंट करने के लिए चलाना है। तो स्टार पैटर्न की प्रोग्राम बेसिकली सारे के सारे प्रोग्राम ऐसे ही होते हैं, टेक्निक एक बार समझना है और उसी तरीके से प्रिंट करना होता है यार, ठीक है। आ, ये जो प्रोग्राम है हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे आपके लिए, आप लोग देख सकते हैं और उससे आपको आसानी हो जाएगा समझने में, ठीक है। ये ये लूप वाला सेक्शन पूरा उठा के हम उसमें डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। दूसरा प्रोग्राम जो है वो समझ रहे हैं, दूसरा प्रोग्राम है इस तरीके से, उसको हमने थोड़ा सा रिवर्स कर दिया है। मतलब आ, आप देखिए दोनों को एक साथ अगर देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। इसको कॉपी कर लेते हैं, इसी में पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। ये देखिए ये दूसरा प्रोग्राम है। इसमें क्या है, इसमें है कि यहाँ से शुरू तो हो रहा है, आ, मैं अगर ये ले लूँ, यहाँ से शुरू तो हो रहा है, लेकिन ये जो ब्लैंक एरिया है यहाँ ब्लैंक रखना है, ये जो ब्लैंक एरिया है यहाँ ब्लैंक रखना है। तो सेम टेक्निक हम लोग यूज करने वाला है, सेम टेक्निक यूज करेंगे और उसमें हमको यहाँ ब्लैंक प्रिंट करा देना है, ठीक है ना। देखिए ये दूसरा प्रोग्राम है, दूसरा प्रोग्राम को भी हमने लिख लिया था ताकि आसानी हो जाए। कंट्रोल के वन कमेंट कर देते हैं। हमने एट ले लिया, हमको पता है कि ये लूप जो है आठ बार चलानी है, ठीक है। और हमने इसमें दो लूप चलानी है, हमको दो लूप इसमें रखनी है। एक तो उस रो के लिए जो वन से स्टार्ट होगा आठ तक चलेगा, ठीक है। और दूसरा कि हमको ब्लैंक प्रिंट करना है, और तीसरा हमको स्टार प्रिंट करना है, इसको स्प्लिट करना है, ठीक है ना। This is for blank, blank और दिस इज फॉर स्टार. अब ब्लैंक कैसे गाइस, यहाँ देखिए, ऐसा तो है नहीं कि जादू की एक ही बार यहाँ स्टार चला जाएगा और ये चला जाएगा, क्योंकि हमको लूप इतना ही चलाना है और इसी में प्ले करना है। लूप जो है एक दो तीन चार आठ बार चलेगा और ईच ईच रो में, लाइक पहला रो है वन स्टार, दूसरा रो है दो स्टार, तीसरा रो थ्री स्टार, चौथा रो है फोर स्टार दिखाना है। लेकिन करना क्या है, हम यहाँ कर क्या रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं कि यहाँ भी समझिए कि कुछ प्रिंट कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम स्टार नहीं प्रिंट कर रहे हैं, यहाँ पे हम क्या प्रिंट कर रहे हैं, हम ब्लैंक प्रिंट कर रहे हैं। आपको दिखाते हैं, थोड़ा सा ना प्ले करके दिखाते हैं। यहाँ हम अभी क्या कर देते हैं ना, स्टार कर देते हैं, ठीक है। अब देखिए आउटपुट देखेंगे तो आपको समझ में आएगा हम क्या कर रहे हैं।
हम पहले ये बना रहे हैं, ये बनाने के बाद तीन तीन छः दो आठ आठ, हम हम इस स्क्रीन को बनाने के बाद इसमें प्ले कर रहे हैं और फिर जो है अपना जो आउटपुट है वो ला रहे हैं। आप समझिए, हम इस तरीके से स्टार प्रिंट कराते हैं और अपना आउटपुट लाने के लिए फिर इसमें हम कुछ प्ले कर रहे हैं। तो देखिए ये हमारा बन गया। हम क्या कर रहे हैं, फिर यहाँ पे हम ब्लैंक प्रिंट कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए क्या हो रहा है, ये आठ बार चलना है, ठीक है ना, आठ बार चलना है। तो हमको पता है कि ये आठ बार चलना है और फर्स्ट रो, जैसे ही पहला रो आएगा जिसमें एक ही स्टार रखना है, बाकी जो सात इंडेक्स है, जो पहला है इसमें एक ही स्टार रखना है, बाकी जो सात है इसमें हमको ब्लैंक करना है, तीन चार सात, इसमें हमको ब्लैंक करना है, इसमें छः हमको ब्लैंक करना है। तो हम वही कर रहे हैं। हमारा जो लूप होगा एक से स्टार्ट होगा आठ तक चलेगा, और जब पहले रो में आएंगे, ये जो है आई जो है हमारा रो का वैल्यू, जब पहले रो में हम आएंगे तो क्या करेंगे, जो जे की वैल्यू होगी, ये लूप कितना चलेगा, जे की जो वैल्यू होगी आई वैल, मतलब टोटल रो, यहां समझिए इस तरीके से, टोटल रो हमारा आठ है और आई की वैल्यू कितनी है वन माइनस वन, मतलब जे की वैल्यू सेवन, सेवन तक हमको केवल क्या करना है, ब्लैंक प्रिंट करना है, और लास्ट में क्या करना है, स्टार प्रिंट करना है। जैसे ही रो चेंज होगा ये टू हो जाएगा, तो कितने, छः ब्लैंक, फिर दो स्टार, फिर थ्री, तो इस तरीके से चलेगा लूप, एक दूसरे पर डिपेंड है। हम यहाँ पे आपको ब्रेक पॉइंट लगाते हैं, ठीक है ना, और तब आपको दिखाते हैं। आई वेल की वैल्यू एट है, आई की वैल्यू वन है, ठीक है। अब देखिए एफ टेन, अब जे की वैल्यू कितनी होगी समझिएगा, एफ टेन करते हैं, जे की वैल्यू देखिए कितनी है one, eight, I well, just a minute, J की वैल्यू, हाँ ठीक है, ये लूप तब तक चलेगा। आई वेल कितनी है एट और आई की वैल्यू कितनी है वन, तो एट माइनस सेवन, तो ये जे का वैल्यू है सेवन तक चलेगा, क्योंकि यहाँ सेवन तक हमको ब्लैंक प्रिंट कराना है, ठीक है ना। तो एफ टेन करिए, ये सेवन तक जाएगा, जब तक आई जे की वैल्यू सेवन ना हो जाए तब तक ये चलता रहेगा। जे की वैल्यू अभी कितनी है फाइव, जे की वैल्यू कितनी है, सेवन हो गया ना। अब ये देखिए नेक्स्ट लाइन पे चला जाएगा, यहाँ पे कुछ नहीं होगा, नेक्स्ट लाइन पे चला गया। तो सात बार ब्लैंक इसने प्रिंट कर दिया। अब पहला स्टार प्रिंट करना है, ठीक है ना। देखिए एफ टेन स्टार प्रिंट कर दिया, ठीक है। फिर आ गया मेन लाइन पे। अब आई की वैल्यू कितनी हो गई, टू, मतलब दूसरा रो है, तो दूसरा रो है तो I val equal to, I val equal to eight minus two is equal to कितना होगा, सिक्स। तो ये I val minus one equal to six, तो ये जो स्टार जो ब्लैंक प्रिंट करना है सिक्स तक प्रिंट करेगा, ठीक है। एफ टेन ये सिक्स तक प्रिंट करेगा। जे की वैल्यू भी कितनी हुई है, सिक्स। अब ये नेक्स्ट लाइन में जाएगा। आई की वैल्यू टू है, नहीं नहीं यहाँ देखिए टू है, तो ये दो स्टार प्रिंट करेगा। तो ये दूसरा रो है तो दो स्टार। एफ फाइव करते हैं गाइस और आपको देखते हैं आउटपुट कैसे आ रहा है। ये देखिए, समझिए इसको। तो कोई भी प्रोग्राम, कोई भी प्रोग्राम हम लोग लिखने से पहले अगर क्या करना है उसको समझ लें और उसको समझने के बाद उसी चीज़ को उस प्रोग्राम में कन्वर्ट करें तो किसी भी प्रोग्राम को बहुत ही इजी तरीके से हम लोग लिख सकते हैं। तो ये star pattern के प्रोग्राम है, इसी तरीके से हम लोग लिख सकते हैं। इसमें तीन प्रोग्राम को हमने समझा है, कौन कौन सा, एक तो हमने ये समझ लिया, हम जो है आ, इसको star pattern थ्री कर देते हैं, एक हम कर देते हैं टू कर देते हैं, ठीक है ना, इसको टू कर देते हैं, ठीक है ना। I val, I variable change कर देते हैं, I value, I val, J val and then K val change कर देते हैं, आई वैल, आई वैल, ठीक है। ये हमारा जे वैल हो गया, जे वैल हो गया, ये आई वैल्यू हो गया, ये आई वैल्यू, इसकी तो ज़रूरत ही नहीं, इसको हटा देते हैं। हमको तो स्टार ही प्रिंट करना है ना, कोई ज़रूरत ही नहीं है, इसको हटा देते हैं, ठीक है ना। हमको सिंपल से स्टार ही प्रिंट कराना है, इसको भी हटा देते हैं, कोई ज़रूरत ही नहीं है।
J val one, J val, I val, J val, ठीक है, के वेल की ज़रूरत ही नहीं है। आई, इसको आई रो वेल कर देते हैं, ठीक है, आई रो वेल कर देते हैं, ठीक है, इसको रन कराते हैं, ठीक है। तो ये किया तो हमने तीन प्रोग्राम समझा, तीनों प्रोग्राम को मैं अनकमेंट कर देता हूँ, कंट्रोल के यू, ठीक है। ये एक हमारा वन, ये हमारा दूसरा हो गया और ये हमारा तीसरा हो गया। तीन प्रोग्राम हमने समझ लिया है। तो आपको दिखाते हैं तीनों प्रोग्राम कि हमने क्या समझा है। गाइस लेट्स सी, थोड़ा सा ब्रेक कर दे, ब्रेक दे देते हैं, कंसोल डॉट राइट लाइन यहाँ भी दे देते हैं, ठीक है। तो ये तीन प्रोग्राम हम लोगों ने समझा है। एक तो स्टार को ऐसे कैसे प्रिंट कर सकते हैं, एक स्टार को ऐसे कैसे प्रिंट कर सकते हैं और तीसरा स्टार को ऐसे कैसे प्रिंट कर सकते हैं गाइस। तो ये जो तीनों प्रोग्राम्स हैं मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और वहाँ से आप ले सकते हैं और सेम तरीके से आप रन करा के देख सकते हैं। तो गाइज अगर आपने हमारे youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और अपने फीडबैक हम तक ज़रूर भेजिए ताकि आ, उसके बेसिस पे और बहुत सारे वीडियोस मैं क्रिएट कर सकूं ताकि आप सभी का हेल्प हो सके गाइस। तो आज की इस वीडियो में इतना ही and please subscribe. New years में मुझे भी न्यू ईयर्स तोहफा दीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन प्रेस करके और अपने कमेंट, अपने फीडबैक जो है हम तक पहुंचा के गाइस। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you very much guys.